तो दोस्तों इस वीडियो में हम पढ़ेंगे HTML semantic elements के बारे में। तो देखिए Semantic Elements का मतलब होता है एलिमेंट्स विथ अ मीनिंग। तो ऐसे एलिमेंट्स जिसको पढ़ने के बाद आपको उसकी मीनिंग का पता चल जाए, दे आर कॉल्ड सिमेंटिक। तो पहले हम बात करते हैं कि नॉन सिमेंटिक क्या है जो अब तक हमने यूज किया है। देखिए हमने डिव और स्पैन ऑलरेडी कई बार यूज किया है, बट डिव को कहने से या स्पैन को कहने से इसका मतलब क्लियर नहीं होता। डिव को आप किसी भी कंटेनर को बनाने के लिए यूज कर सकते हो, स्पैन के अंदर किसी भी तरीके का स्टाइल आप दे सकते हो। तो इसका कोई एक कॉमन मकसद नहीं है, आप किसी तरीके से इसे यूज कर सकते हो। सो इसलिए इनको हम कहते हैं नॉन सिमेंटिक। तो सिमेंटिक वाले एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं? ऐसे एलिमेंट जिसको पढ़ते ही आपको समझ में आए, जैसे फॉर्म। फॉर्म का मतलब है फॉर्म से रिलेटेड एक एलिमेंट, टेबल, टेबल से रिलेटेड एलिमेंट, आर्टिकल, आर्टिकल से रिलेटेड एलिमेंट। तो देखिए यहाँ पर लिस्ट ऑफ एलिमेंट्स है जो कि आपके Semantic Elements है एचटीएमएल में। इनमें से आप देख सकते हो article, aside, detail, figcaption, figure, footer, header, main, mark, nav, section, summary और टाइम। ये सारे के सारे एलिमेंट्स क्या है? Semantic Element है। चलिए इस सेक्शन की अगर हम बात करें तो सेक्शन बेसिकली एक आपका जो एचटीएमएल का डॉक्यूमेंट है उस एचटीएमएल डॉक्यूमेंट के अंदर एक पार्टिकुलर सेक्शन क्रिएट कर देता है। अब इस सेक्शन के अंदर होता क्या है? सेक्शन के अंदर एक ग्रुप ऑफ कंटेंट होता है और वो ग्रुप ऑफ कंटेंट बेसिकली उसके उसमें एक हेडिंग भी होता है। सो, अगर आप इस एग्जांपल में देखोगे तो ये एक सेक्शन है और सेक्शन के अंदर हमने क्या लिया, एक एच वन हेडिंग दी और उसी से रिलेटेड एक कंटेंट पैराग्राफ टैग में दिया और इन दोनों को हम क्लब कर देंगे एक सेक्शन में। दूसरा सेक्शन है, उसके अंदर भी हमारा एक एच वन टैग है और पैराग्राफ टैग है। So this is how, uh, section works. इसके बाद हमारा है article Element. Article basically क्या है, आपके एचटीएमएल के अंदर आप article Element यूज कर सकते हो। ये भी सेक्शन की तरह होता है, लेकिन यहाँ पर ये जो आपका जो कंटेंट है वो इंडिपेंडेंट होता है। मतलब, अ, ये ज़रूरी नहीं है जो आपका कंटेंट है पेज का उसी से रिलेटेड हो, ये इंडिपेंडेंट हो सकता है। फॉर एग्जांपल, जैसे आपने एक वेब पेज बनाया, उसके अंदर आप यूजर के कमेंट्स लेना चाहते हो। नाउ यूजर कमेंट जो है आपके हर पेज पे है, अबाउट अस पेज पे भी है, आपकी इमेज गैलरी पे भी है, कॉन्टैक्ट अस के भी पेज पर है। तो यहाँ पर जो आपका यूजर कमेंट है वो एक आर्टिकल के अंदर आ सकता है। उसी तरीके से forum post, blog post, product card, newspaper articles. तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है आर्टिकल का। Again let us see this example.
तो आप देख सकते हो कि आर्टिकल के अंदर हमने एक एच टू टैग और पी टैग को कंबाइन कर दिया है। तो यहाँ पर तीन आर्टिकल्स है, first article, second article and third article. तो इस तरीके से आप आर्टिकल यूज कर सकते हो। इसके बाद हमारा है, देखिए अब यही आर्टिकल अगर आप चाहो तो सी एस एस का यूज करके काफ़ी सुंदर बना सकते हो। तो देखिए ये वही वाला पेज है और हमने यहाँ पर सिर्फ इसमें स्टाइल अप्लाई कर दिया है। ओके, तो स्टाइल अप्लाई करते हैं, आपका आउटपुट कितना अच्छा क्रिएट हो सकता है। नेक्स्ट हमारा है Nesting article in section और Vice Versa. अब देखिए कई बार ऐसा हो सकता है कि आप एक आर्टिकल लिख रहे हो एच टी एम एल पेज के अंदर, उस आर्टिकल के अंदर अलग-अलग सेक्शंस हो रिलेटेड टू that article, तो वहाँ पर हम आर्टिकल के अंदर मल्टीपल सेक्शंस लगा सकते हैं। उसी तरीके से अगर हमारे पास सेक्शन है और सेक्शन के अंदर हम आर्टिकल लगाना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है। अब हम बात करते हैं HTML header element के बारे में। सो बेसिकली हेडर जो है आपका, जो इंट्रोडक्टरी कंटेंट होता है आपके पेज का, जो स्टार्टिंग का इंट्रोडक्शन देते हो या फिर जो नेविगेशन लिंक्स होते हैं उनके लिए हम header Element का यूज करते हैं। तो इसके अंदर बेसिकली क्या होता है, आपके हेडिंग्स हो सकते हैं, आपके लोगो और आइकन हो सकते हैं, या ऑथरशिप इंफॉर्मेशन की ऑथर कौन है इस पेज का। और आपके पास मल्टीपल हेडर्स आप यूज कर सकते हो आप अपने एक एच टी एम एल के अंदर। लेकिन ध्यान रखने वाली बात क्या है कि हेडर के अंदर, हेडर को बेसिकली हम फुटर के अंदर प्लेस नहीं करेंगे या दूसरे हेडर के अंदर प्लेस नहीं करेंगे या फिर एड्रेस के अंदर भी हम इसको प्लेस नहीं करेंगे। तो हेडर कुछ इस तरीके से हो सकता है। इस आर्टिकल के अंदर एक हेडर हमने ले लिया, तो ये हेडर जो है इस आर्टिकल का हेडर हो गया। ओके, फुटर जो एलिमेंट होता है, फुटर बेसिकली आपके ऑथरशिप के इंफॉर्मेशन को बताता है, या जैसे कॉपीराइट आपने देखा होगा, कॉपीराइट हमेशा नीचे फुटर में होता है। कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशंस के लिए आप फुटर यूज कर सकते हो, साइट मैप के लिए यूज कर सकते हो, या back to the top link अगर आप क्रिएट करना चाहते हो उसके लिए भी आप फुटर में, footer Element के अंदर इसे यूज कर सकते हो, या कोई रिलेटेड डॉक्यूमेंट आपने दिखाना है उस पेज का से रिलेटेड, तो आप फुटर के अंदर से यूज कर सकते हो। तो यहाँ देखिए हमने फुटर में क्या किया है, फुटर के अंदर हमने ऑथर और ईमेल आईडी, हमने दो चीज़ें फुटर टैग के अंदर एलिमेंट के अंदर हमने यूज कर लिया है। तो ये थे हमारे कुछ एलिमेंट्स। अच्छा, nav Element भी बच गया हमारा। नैव का मतलब है नेविगेशन लिंक्स। तो जैसे अगर आप टॉप बार पे यहाँ पर आप नेविगेशन देना चाहते हो कुछ H T M L, C S S, JavaScript, jQuery, तो आप उसको इन चारों ए एलिमेंट को नैव के अंदर यूज कर सकते हो। तो ये सारे क्या है, Semantic Elements. Aside का मतलब होता है साइड बार। अब साइड बार को समझने के लिए देखिए, अ, कई बार क्या होता है कि जो आपका पेज है वो किसी एक कंटेंट के बारे में लिखा जाता है, लेकिन उसी कंटेंट से रिलेटेड अगर आप कुछ लिखना चाहते हो तो आप उसको असाइड में दे सकते हो। जैसे इस एग्जांपल में ये लिखा हुआ है my family and I visited the Epcot Center this summer. तो यूजर जो है अपनी, अपने ब्लॉग में लिखते हैं कि वो कहीं घूमने गए हैं एपकॉट सेंटर में, ठीक है। तो ये वाला जो कंटेंट है ये तो आपके पेज का कंटेंट है, लेकिन अब इसमें क्या है, एपकॉट सेंटर का नाम आ गया। तो एपकॉट सेंटर है क्या, उसकी जानकारी के लिए आ, आप यहाँ पर अ साइड यूज कर सकते हो, साइड बार, जो कि आपका डायरेक्टली तो ब्लॉग से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली आप यहाँ पर एपकॉट सेंटर की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे रहे हो। अगेन सी एस एस का यूज करके आप अ साइड को काफ़ी अच्छा दिखा सकते हो। जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पे आपका जो कंटेंट आ गया और अ साइड को सी एस एस के थ्रू साइड बार की तरह यहाँ पर दिखाया गया है। So this is how aside works. Next हमारा है फिगर और figcaption. कई बार क्या होता है, आपको अपने पेज में एक फिगर दिखाना पड़ता है, फिगर के अंदर इमेज आ सकता है और इस इमेज का जो कैप्शन है आप बिल्कुल नीचे इस तरीके से जैसे बुक में आप देखते हो वैसा करना है। तो इसके लिए आप यूज कर सकते हो फिगर एलिमेंट का और उसके अंदर आप एक इमेज ले सकते हो और फिगर का कैप्शन दे सकते हो। फिगर कैप्शन यहाँ पर आपका डिस्प्ले हो जाएगा इमेज के नीचे। चलिए ये भी आपको क्लियर हो गया। तो अब बात रह गई कि Semantic Elements हम यूज क्यों करते हैं। देखिए डब्ल्यू थ्री सी कहता है कि सिमेंटिक वेब अगर हम यूज करते हैं तो इससे जो भी हम पेजेज वगैरह बनाते हैं उसको हम आसानी से शेयर कर सकते हैं और रीयूज कर सकते हैं मल्टीपल एप्लीकेशन या इंटरप्राइज या कम्युनिटीज में। तो ये शेयर करना, रीयूज करना आसान हो जाता है। That is why we use semantic elements. तो ये सारे हम एलिमेंट्स अभी ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ये आप एक बार रिवाइज कर लेना। तो I hope this chapter is clear to you. चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.